हेलो एवरीवन, आज हम लोग अध्याय दो की चर्चा करते हैं। इसमें हम लोग पढ़ेंगे काश्यप संहिता का Kaumarbhritya के क्षेत्र में क्या-क्या योगदान रहा है और काश्यप संहिता का क्या इतिहास रहा है, उसके बारे में भी इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे काश्यप संहिता का उपदेष्टा के बारे में। तो उपदेष्टा कौन थे? काश्यप थे। और इनके ये कब तक ये थे? छठी शताब्दी में, छठी सती ईसा पूर्व इनका काल रहा है। उसके बाद, बाद काश्यप संहिता का रचनाकार कौन है? तो इसका रचनाकार है वृद्ध जीवक, जो कि चौथी से छठी सती तक इनका काल रहा था। फिर बोलता है कि काश्यप संहिता का प्रतिसंस्कर्ता के कौन है? तो ये वात्स्य है और ये सातवीं शताब्दी इनका काल रहा है। अब यहाँ दूसरा पॉइंट में करा कि वृद्ध जीवक तंत्र संप्रति ये जो है ये काश्यप संहिता के नाम से प्रसिद्ध है, इसी को काश्यप संहिता कहा जाता है। इस प्रकार काश्यप संहिता को वृद्ध जीवक तंत्र भी कहते हैं। फिर ग्रंथ निबंधन की दृष्टि से इसमें दो स्तर हैं, एक वृद्ध जीवक और दूसरा वात्स्य। तो यहाँ बताया है कि ऋचिक पुत्र वृद्ध जीवक ने महर्षि काश्यप के उपदेशों को ग्रंथ रूप में निबंध किया है। आगे चलकर यह ग्रंथ लुप्त प्रायशः हो गया। पुनः तद्विषय आचार्य वात्स्य ने इसका प्रतिसंस्कार किया। ऐसा आख्यान है कि अनायास नामक यक्ष से वात्स्य ने यह संहिता प्राप्त की थी। लेकिन बताया गया कि इस ग्रंथ में कहीं भी काश्यप संहिता का नाम नहीं आया है, डायरेक्टली नाम से नहीं आया है। फिर देखते हैं इसके इतिहास में, तो काश्यप संहिता के नाम से तीन ग्रंथों का वर्णन उपलब्ध मिलता है। पहला जो है उसमें बताया गया कि शिव एवं पार्वती के वार्तालाप के विषय में बताया गया पहला ग्रंथ, और अभी ये कहाँ रखा हुआ है? तंजावुर पुस्तकालय में ये रखा हुआ है। द्वितीय ग्रंथ जो है वो मद्रास के पुस्तकालय में रखा हुआ है और इसमें, इसमें वर्णन मिलता है विष, विष चिकित्सा और विष तंत्र के विषय में इसका वर्णन मिलता है। फिर एक और काश्यप संहिता के नाम से आता है तृतीय ग्रंथ, जो कि संपूर्णानंद पुस्तकालय वाराणसी में इसे रखा गया है। इसमें रस चिकित्सा, रस चिकित्सा के विषय का वर्णन मिलता है।
यह ग्रंथ अनेक बार क्षतिग्रस्त हुआ, परंतु विभिन्न आचार्यों ने इसे पुनः संग्रहित किया। कुछ अंग अंश जो इसके हैं खंडित होने के कारण आज भी अपूर्ण है। कहा जाता है नेपाल के राजगुरु श्री पंडित हेमराज शर्मा ने 1938 में ताड़पत्र पर लिखित पांडुलिपि को संग्रहित कर काठमांडू स्थित नेपाल नरेश के पुस्तकालय में संरक्षित कराया है। ये जो मिला था ताड़पत्र पर लिखा हुआ, इसमें जो है वो पहला पृष्ठ जो मिला था वो 29 था और अंतिम 264 पेज नंबर उसमें मिला है। बीच बीच में बहुत से पृष्ठ विलुप्त हैं। ग्रंथ के आदि के 10-12 अध्याय खंडित हैं तथा अंत में खील स्थान के 80 में से केवल 25 अध्याय तक ही होने से उसके बाद का भाग भी खंडित है। काश्यप संहिता में जो स्थान खिल स्थान है वो, वो उनका योगदान किनके द्वारा के ये खिल स्थान ऐड किया गया था? आचार्य वात्स्य के द्वारा। संहिता के कल्प अध्याय में इसे तंत्र कहा गया है। अब हम लोग देखते हैं कि काश्यप संहिता में कितने स्थान हैं, कितने अध्याय हैं, कौन-कौन सा स्थान में कितने कितने अध्याय हैं। तो इसमें दिया गया है टोटल काश्यप संहिता में 8 स्थानों का वर्णन मिलता है जिसमें 120 अध्याय हैं। बाद में 80 अध्याय मिलाया गया जो कि खिल स्थान था और कुल 9 स्थान बन गया और टोटल अध्याय टू दो सौ हो गया। तो इस तरह काश्यप संहिता में सूत्र स्थान में 30 अध्याय है, निदान स्थान में 8, विमान में 8, शरीर स्थान में 8, इंद्रिय स्थान में 8, चिकित्सा स्थान में 30, सिद्धि स्थान में 12, कल्प स्थान में 12 और खिल स्थान में 80 अध्याय का वर्णन मिलता है। इस, इस तरह टोटल स्थानों की संख्या 9 और अध्यायों की संख्या 200। अब जो खील स्थान है काश्यप संहिता के, उसमें ज्वर राजक्षमा की चिकित्सा में रुद्र की पूजा का विधान बताया गया। भूतेश्वर, नीलकंठ, वृषध्वज तथा शिव शब्दों का भी प्रयोग हुआ है खिल स्थान में। फिर विष्णु के लिए नारायण शब्द का भी वहाँ पे वर्णन मिलता है। उसके बाद इसके अलावा काश्यप संहिता में सूर्य की पूजा का भी विधान बताया गया। सूतकागार में कुमार, षष्ठी और विशाख की प्रतिकृति बनाने, षष्ठी पूजा का निर्देश, ये सब मिलता है। मातंगी रुद्र, मातंगी विद्या का भी उल्लेख मिलता है। अनेक स्थलों पर रहस्य तथा तांत्रिक मंत्रों का भी प्रयोग उल्लिखित है। ज्वर में सिद्ध मंत्रों का उल्लेख किया गया है। यही काश्यप संहिता में भिषक का लक्षण बताते हुए कहा गया है कि वैद्य सिद्ध योगों का ज्ञाता, सिद्धिमान तथा देव द्विज गुरु सिद्धों का पूजक हो।
इस तरह काश्यप संहिता में ऋतुकाल के प्रकरण का भी उल्लेख किया गया, जिसमें वर्णों, विभिन्न वर्णों की स्त्रियां जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के लिए क्रमशः ऋतुकाल बारह, ग्यारह, दस और नौ दिन के ऋतुकाल का वर्णन किया है। उसी तरह धूप कल्प अध्याय में आग्नेय धूप केवल ब्राह्मणों के लिए, जबकि बाह्य धूप त्रिवर्ण के लिए कहा गया है। यहीं यहीं पे नागबला रसायन स्त्री और शूद्र के लिए वर्जित है तथा पक फक चिकित्सा में वर्णित ब्राह्मणी घृत शूद्रों के लिए निषिद्ध बताया गया है। इसी संहिता में स्त्रियों का प्रवेश अनेक धार्मिक संप्रदायों में हो, इनके लिए विभिन्न शब्दों का प्रयोग है तथा लिंगनी, परिवाजरिका, कंडनी, इस तरह स्त्रियां जो मद्यपान करती थी तथा शरीर स्थान में एक स्थल पर स्त्री के पर्दा करने का भी उल्लेख मिलता है। इसके अलावा इसी संहिता में पांच हृदय और षटकोश शरीर का वर्णन मिलता है। कुछ कुछ चीज़ें हैं जो काश्यप संहिता में आचार्य चरक का सिमिलरिटी के भी प्रमाण मिलते हैं, जैसे कि प्रकृति वर्णन, अस्थियाँ तीन सौ साठ है वहाँ भी मिलता है, मन का लक्षण, नौ द्रव्य, लोक सम्मित पुरुष, दस प्राण आयतन, अंजलि प्रमाण आदि है। ये कुछ कुछ वर्ड है जो कि अच्छा चरक संहिता में मिलता है, काश्यप संहिता में भी मिलता है। जैसे कि अभी हम लोग चरक का देखें, उसी तरह काश्यप संहिता में आचार्य सुश्रुत से भी कुछ कुछ सिमिलरिटी मिलती है, जैसे एक, एक सौ सात मर्म का वर्णन, आठ प्रकृति, आजश्रिक रसायन, ये सब कुछ कुछ चीज़ें हैं जो दोनों में सिमिलर मिलते हैं। काश्यप संहिता में आचार्य भेल का भी कुछ सिमिलरिटी है, जैसे अठारह कुष्ठों में नौ साध्य होते हैं और नौ असाध्य होते हैं, तो ये भेल संहिता में भी मिलता है और काश्यप संहिता में भी ये चीज़ें मिलती है। इसके अलावा हम देखें तो इसमें बहुत सारे जातियों का भी प्रमाण मिलता है, जैसे विदेशी जातियाँ का उल्लेख मिलता है तथा विदेशी जाति में जो प्रसव वाले जो महिला होती है उनमें क्या-क्या आहार लेना चाहिए उसका भी वर्णन यहाँ पे मिलता है। जैसे कि यहाँ पे बताया है कि शक, यवन, पल्लव, तुषार, कंबोज, हूण आदि विदेशी जातियों का भी उल्लेख है। और प्रसव के बाद विदेशी मलेच्छ जातियों में रक्त, मांसरस तथा कंदमूल फल प्रसूताओं को देने की परंपरा यहाँ पे बताई गई है।
इसके अलावा बहुत सारे धर्म का भी यहाँ पे वर्णन मिलता है। कुछ कुछ धर्म का वर्ड जो होता है वो इस काश्यप संहिता में उल्लेख किया गया है, जैसे कि उत् उत्सर्पणी, अवसर्पणी आदि शब्द का प्रयोग जो किया गया है ये जैन धर्म की ओर संकेत करता है। उसी तरह बौद्ध धर्म में भी कुछ कुछ चीज़ें, कुछ कुछ जो वर्ड है वो यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे कि वृद्ध जीवक के लिए अस्थवीर संबोधन संबोधन अनेक बार हुआ है। यह शब्द बौद्ध संप्रदाय के विशेष रूप से यह प्रचलित था। तो ये हम देखें कि ये धर्म, जाति, ये सब का भी वर्णन काश्यप संहिता में देखा गया है। इसके अलावा आचार्य काश्यप ने वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया है तथा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चारों वर्णों को आयुर्वेद के अध्ययन का अधिकार दिया है। इस आ, ये इतना हिस्ट्री था कि हाँ कहाँ पे आचार्य काश्यप में क्या क्या वर्णन किया गया है, कहाँ पे आ, कौन सा धर्म, कौन सा जाति, ये सब कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे बताया गया है, कितने स्थान थे और कौन सा इसका प्रतिसंस्कर्ता है, कौन उपदेष्टा है, ये हिस्ट्री कुछ कुछ हम लोग आज देखें। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे इसी में कि हाँ वैज्ञानिक तरीके से काश्यप संहिता का Kaumarbhritya में क्या क्षेत्र रहा है, Kaumarbhritya के लिए क्या क्या वर्णन किया गया है, ये हम इसी का नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसको देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।